है दोस्तों, आज हम बात करेंगे प्लांट्स में RootsBound क्या होता है, उसे हम कैसे पहचानें और RootsBound पौधों को रिपोर्ट करें तो हम उसे किस तरह से रिपोर्ट करें ताकि पौधों को रिपोर्टिंग का पता भी ना चले। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जब आप काफ़ी दिनों तक प्लांट को रिपोर्ट नहीं करते हैं तो उसका जड़ पोट के नीचे जम जाता है तो उसे RootsBound होना कहता है। ये देखिए, ये एरेका पाम का जड़ जो है बिल्कुल पोट के शेप में नीचे इस तरह से जम गया है, तो ये अब RootsBound हो गया है। मैं आपको इसके ऊपर के वाला हिस्से भी दिखाऊं तो ये देखिए, ऊपर के वाले हिस्से में भी जड़ ही जड़ है, इसके चारों तरफ जड़ ही जड़ है। मिट्टी तो बहुत ही कम बचा है। अब इस मिट्टी में न्यूट्रिशन रहे नहीं तो इसी हालत में इसे रखेंगे तो ये बहुत जल्द ख़राब हो जाएगा। अब सवाल आता है कि RootsBound पौधे को कैसे पहचान है। ये देखिए, आपके प्लांट के जड़ अगर इस तरह से बाहर निकल के आए तो समझ जाइए RootsBound हो चुका है। कभी-कभी ये जड़ एक ही सिर्फ बाहर निकल के आता है और कभी-कभी ये जड़ बहुत सारे इस तरह से बाहर निकल के आता है, तो आप समझ जाइए कि आपके पौधों का जड़ नीचे बंध चुका है पॉट के नीचे और अब ये RootsBound हो चुका है। और कभी-कभी क्या होता है कि इस तरह के नीचे के ड्रेनेज होल से भी रूट्स बाहर निकल जाता है। अभी इसके जड़ बाहर से नहीं निकल आया है, तो इस तरह से ड्रेनेज होल से भी रूट्स बाहर निकल जाए तो समझ जाइए आपके पौधों का RootsBound हो चुका है। RootsBound को वाटरिंग के जरिए भी पहचाना जा सकता है। वाटरिंग करने के काफ़ी देर तक भी पानी इस तरह से पॉट में जमी रहे तो आप समझ जाइए कि पौधों का जड़ RootsBound हो चुका है। वो इसलिए होता है फ्रेंड्स क्योंकि ओवर रूट होने के कारण ड्रेनेज होल को रूट्स जो है बंद कर देता है। तो जब हम वाटरिंग करते हैं तो ड्रेनेज होल बंद होने के कारण पानी ड्रेन आउट नहीं हो पाते हैं। चलिए अब बात करते हैं RootsBound पौधों को कैसे रिपोर्ट किया जाए। सबसे पहले तो प्लांट को पॉट से बाहर निकालें। RootsBound plant बहुत ही आराम से पॉट से बाहर निकल जाता है। उसके बाद गार्डनिंग टूल या फिर सीजर की मदद से इसके एक्सेस रूट को नीचे तरफ से कट करना शुरू कर दें। कई प्लांट्स के रूट्स हार्ड होते हैं तो कई प्लांट्स के रूट्स सॉफ्ट होते हैं, तो इसे कट करने के लिए भी उसी के अकॉर्डिंग आपको टाइम लगेगा। ये देखिए, ये कितनी बुरी तरीके से RootsBound हो रखा था। इसके नीचे वाला पोर्शन देखिए, बिल्कुल चिड़िए की घोंसले की तरह लग रहा है, रूट से बने हुए चिड़िए की घोंसले। नीचे का हिस्सा कट करने के बाद अब मैं इसका ऊपर वाला हिस्सा भी कट कर रही हूँ, पर इसमें सॉइल थोड़ा ज़्यादा ही रिमूव हो रहा है, पर कोई बात नहीं, ये ग्रो कर जाएगा। रूट्स ट्रिम करने के बाद अब ये कुछ इस तरह से लग रहा है। आप चाहे तो इसमें और थोड़ा इसके रूट्स को इस यहाँ से कट कर सकते हैं, पर मैं ऐसा नहीं करूँगी क्योंकि ये थोड़ा रिस्की हो जाएगा। अगर आप गार्डनिंग में बिगिनर्स हैं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा कि इसके मिट्टी जो है चारों तरफ यहाँ से कवर रहे तो रिस्क थोड़ा कम रहेगा। लेकिन अगर आपके गार्डनिंग किए हुए पाँच साल आठ साल हो गए हैं, एक्सपर्ट है गार्डनिंग के लिए, तो ऐसे भी ये ग्रो कर जाएगा। उसके बाद इसे रिपोर्ट करें। रिपोर्ट करने के बाद सॉइल मिक्सचर को इस तरह से प्रेस करना ना भूलें, नहीं तो एयर बबल्स रहने के कारण आपका प्लांट ख़राब हो सकता है। उसके बाद तुरंत इस पर वाटरिंग कर दे। कोई भी प्लांट लगाने के बाद तुरंत वाटरिंग करना चाहिए, नहीं तो डिहाइड्रेशन होने के कारण प्लांट खराब हो सकता है। वाटरिंग करते समय पॉट से पानी बाहर निकल के जाने ना दें, नहीं तो इसका न्यूट्रिशन भी साथ में बहकर चला जाएगा। इस तरह से रुक रुक कर वाटरिंग दे। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। Bye bye, take care and happy gardening.